ओम सिरेगणेशे आनमा दोस्तों ओम गड़पती स्वामधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 13 अक्टूबर गुद्वार आज के मितुन रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका विजनेस और विवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरे अपलोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटफीशन की मेल को भी दमाएं जिससे आप तक समय समय पर नए नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपका confidence बड़ा हुआ रहेगा सीनियर्स आपके काम से खुश रहेंगे जियां दोस्तो आप कुछ नया काम करने की सोच सकते हैं जो आगे आपको धल आपके अफ़सर देगा रुका हुआ फसा हुआ पैसा मिलने की संभावना है जियां दोस्तो अगर आप कोशिस करें तो आपको सोचे वे कुछ जरूरी काम समय पर पूरे होंगे आपको जबी फैसला लें काफी सोच समझ करें बविश्य को और बहतर बनाने के लिए आज जरूरी कदम उठाएंगे आपकी सभी योजनाए समय से पूरी होगी जियां दोस्तो आर्तिक इस्तिती मजबूत होगी लेकिन महनत करने पड़ेगी आपका पूरा दिहान अपने केरियर को आगे बढ़ाने पर ही रहेगा और आपको किसी जरूरत मंद की मदद करके काफी खुशी महसूस होगी आपको अपने सभी कारियों में सफलता मिलेगी अगर कोई लाब कावसर मिले तो उसे अपने हाथों से ना जाने दे और साथ ही बिजनेस और नीजी जीवन में अपने विरोधियों से सावधान रहें आपको नए लोगों से थोड़ा संबल कर रहना होगा अब बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में दोस्तो आज यात्रा से कष्ट हो सकता है वहान और मसीनरी से सावधान रहें आप जो भी कारी करें सोच समझ कर करें हो से के तो किसी वरिष्ट की सलावत से लें बोलने से पहले थोड़ा सोच लें कई ये बात सामने वाले को बुरी ना लेगे आज जीवन साती से कोई अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके विर्षाय और केरियर के बारे में आपका आर्थिक पक्ष पहली किया पकिछा और मजबुत होगा व्यापारी वर्प को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा दिहान केरियर को आगे बढ़ाने में ही रहेगा कारिया चितर में आपको अच्छी खासी सफलता मिल सकती है बविश्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुश्यों का माहुल बना रहेगा आप परिवार बालों के साथ कहीं घूमने फिरने का भी पिलान बना सकते हैं पारिवार के रिष्टों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का आसिरवात प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसी इसने और प्यार बढ़ा रहेगा घर परिवार में खुश्यों का महुल रहेगा आपको अपने व्रोदियों से तोड़ा बचकर रहना होगा दोस्तों आपकी लव लाइप कैसी रहेगी जीवन साती के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावोग हो सकते हैं विवाईत जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आप जीवन साती के साथ कहीं घूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं जीवन साती को लाब का अवसर प्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात आज दोस्ती में बदल सकती है दामपत जीवन काफी प्रेमपूर्ण बना रहेगा जीहां दोस्तों आपका स्वास्त कैसा रहेगा स्वास्थ संबंदी समश्याओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना व्यायाम करें जिसे पेर और हातों में सूजन और दर्द की समश्या से बचा जा सके ये समश्याओं मौसम परिवर्तन से उत्मन हो सकती है आपके लिए बहतर होगा नियमित योग करें व्यायाम करें प्रानायाम करें और पूर्ण रूप से स्वस्त रहें दोस्तों आज आप ये उपाए वश्य करें सुभे के समय गौमाता को मीटे आटे की लोई बना कर खिलाएं और स्री गण इस भगवान को हरी दूरवार पित करें और इसी के साथ 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम स्री गंगन पते नमा ओम स्री गंगन पते नमा इस प्रकार उपाए करने से आपकी सभी मनों कामनाई पूर्ण होंगी दोस्तों आपको भगवान स्री गंगन इसका स्रुवात प्राप्तों कमेंट में जे गंगन इस अवसे लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो